आपके YouTube shorts viral नहीं हो रहे हैं क्योंकि आप उसे सही तरीके से अपलोड ही नहीं कर रहे हो। देखो दोस्तों, जब आप अपने YouTube app को ओपन करते हो तो यहां पर आपको वायरल शॉर्ट्स दिखते हैं, जिसे YouTube के एल्गोरिथम में हम ब्राउज फीचर से व्यूज आना बोलते हैं। एक और इंपॉर्टेंट फीचर है यहां पर शॉर्ट्स फीड। देखो अगर आप यहां पर क्लिक करोगे तो यहां पर भी आपको वायरल शॉर्ट्स दिखते हैं, जहां से बेसिकली आप शॉर्ट्स को स्क्रॉल करके देखते हो वहीं पर। सो अगर इन दो जगह पर आपके शॉर्ट वीडियोज आ जाते हैं व्यूअर्स के ऐप में, तो आपके भी शॉर्ट वीडियोज हंड्रेड परसेंट viral हो जाएगी। और ये मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं, यानी अगर वो वीडियो ब्राउज फीचर में चले जाए तो भी वो हंड्रेड परसेंट वायरल, और शॉर्ट फीड में आ जाए तो भी वो शॉर्ट हंड्रेड परसेंट viral. सो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको इन दो जगह पर अपने शॉर्ट वीडियोस को कैसे ले जाना है और उसे वायरल कैसे करना है। सब कुछ होगा जब आप अपने शॉर्ट वीडियोस को सही तरीके से अपलोड करने का तरीका जानोगे। सो उसे जानने से पहले वीडियो को फटाफट से लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो। तो सबसे पहले यहां पर आपको अपने यूट्यूब ऐप को ओपन कर लेना है और शॉर्ट वीडियोस को सही तरीके से अपलोड करने के लिए यहां पे सेंटर में आपको प्लस आइकन दिख रहा है, आपको प्लस आइकन पर क्लिक कर देना है। देखो दोस्तों, यूट्यूब का एल्गोरिथम अब पूरा चेंज हो गया है, तो पहले की तरह शॉर्ट्स को अपलोड करने का अब कोई फायदा नहीं है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप में समझो, कोई भी स्टेप मिस मत करना। सो प्लस बटन पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपके सामने शॉर्ट्स का कैमरा ओपन हो जाएगा। अब बहुत से नए क्रिएटर्स गलती क्या करते हैं, वो शॉर्ट्स को अपलोड करने के लिए यहां पर वीडियो टैब पर क्लिक करके शॉर्ट फाइल को सिलेक्ट करते हैं, जो कि अब गलत है। यूट्यूब के नए अपडेट के बाद यहां पर आपको लॉन्ग वीडियोस और शॉर्ट्स दोनों अपलोड करने का अलग अलग फीचर मिल जाता है। तो यहां पर आपको सही तरीका क्या है वो आप अब ध्यान से देखो। यहां पर आपको शॉर्ट टैब पर क्लिक करना है और अपने उस वीडियो फाइल को सिलेक्ट कर लेना है। अगर वहीं आप वीडियो फाइल पर क्लिक करके इसे अपलोड करोगे तो वो वीडियो शॉर्ट फीड में नहीं जाएगी और वो कुछ इस तरीके से अपलोड हो जाएगी। यहां पर आप स्क्रीन पर देख रहे हो ना, यहां पर शॉर्ट्स लिखा हुआ आया हुआ है, लेकिन वो कुछ ऐसे अपलोड हो जाता है और इससे ही आपके व्यूज नहीं आ पाते हैं। तो यहां पर आपको शॉर्ट्स टैब पर ही क्लिक करके अपने उस वीडियो फाइल को सिलेक्ट करना है। तो यहां से मैं एक वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूं। अब देखो यहां पर भी आप अपने वीडियो को ट्रिम कर सकते हो, आगे से या फिर बैक से, अनवांटेड पार्ट को हटाने के लिए। अभी मुझे नहीं हटाना है तो यहां पर मैं सिंपली नीचे डन पर क्लिक कर देता हूं। ये कुछ ही सेकंड में इसे प्रोसेस कर देगा। देखो अभी भी ये कंप्लीटली प्रोसेसिंग डन नहीं हुआ है, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि आप हर एक चीज को ध्यान से समझो। कोई भी स्टेप मिस हो गई ना तो आप इसका सही तरीका नहीं जान पाओगे और शॉर्ट्स फिर वायरल नहीं हो पाएगा। तो यहां पर देखो ये डन करने के बाद भी आपको यहां पर नीचे अब टिक पर क्लिक करना होगा। सो टिक पर क्लिक कर देते हैं। Then next step में यूट्यूब के नए अपडेट के बाद यहां पर आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं। लाइक आप साउंड पे क्लिक करके यहां से कोई भी ट्रेंडिंग सॉन्ग लगा सकते हो, टेक्स्ट, स्टिकर, फिल्टर जो चाहे आप वो लगा सकते हो। बट हमने तो पहले से ही अच्छी सी एडिटिंग की हुई है, तो यहां पर ऊपर सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। अब देखो दो नए इंपॉर्टेंट सेटिंग्स आपको करनी है और यही फैक्टर है जो कि आपके शॉर्ट्स को वायरल कर सकता है, इसलिए आप ध्यान से समझो।
यहां पर आपको पेंसिल आइकन दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। यहां से आप अपने उस शॉर्ट वीडियो का थंबनेल लगा सकते हो और थंबनेल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है शॉर्ट्स को वायरल करने का। और आगे वीडियो में मैं आपको इसका लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा। लाइक आपने देखा होगा जब आप अपने यूट्यूब ऐप को ओपन करते हो तो यहां पर शॉर्ट्स तुरंत ही आ जाते हैं और ये सारे शॉर्ट्स वायरल है। और ये इसलिए वायरल है क्योंकि इसका थंबनेल क्लिकबेट वाला है। देख रहे हो ना, यहां पर जितने भी वीडियोस देखो, कोई भी ओपन कर लो, मिलियंस ऑफ व्यूज। क्यों? क्योंकि इसका थंबनेल ही ऐसा है कि लोग मजबूर हो जाते हैं इस पर क्लिक करने पर। और यूट्यूब के एल्गोरिथम को ये बहुत ही बड़ा पॉजिटिव सिग्नल लगता है कि लोग इस पर ज्यादा क्लिक कर रहे हैं। और यही बात है कि थंबनेल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है शॉर्ट्स को वायरल करने के लिए। सो आप अपने उस शॉर्ट वीडियो का most interesting part, funny part या फिर मोस्ट शॉकिंग पार्ट को थंबनेल में जरूर दिखाओ, जिससे कि व्यूअर्स उसे देखते ही उस पर क्लिक करे और आपके वीडियो को देख ले। और एक और इंपॉर्टेंट बात, आप सिर्फ यहीं से अभी अपने शॉर्ट वीडियोस पर थंबनेल लगा सकते हो। वीडियोस अपलोड हो जाने के बाद आगे आपको थंबनेल लगाने का मौका नहीं मिलेगा। सो आप ध्यान से जरूर से यहां पर अपने वीडियो में थंबनेल को जरूर से सेट कर लेना। उसके बाद आपको दो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को ऑन करना है। सबसे पहले तो यहां पर आप इसकी विजिबिलिटी पर क्लिक करके इसे अनलिस्टेड पर सेट कर दो। कभी भी शॉर्ट्स को हाथों हाथ अपलोड करके पब्लिक मत करना, वरना यूट्यूब के एल्गोरिथम को प्रोसेसिंग करने का टाइम ही नहीं मिलेगा और आपके शॉर्ट्स की क्वालिटी खराब हो जाएगी और वो वीडियो शॉर्ट फीड में नहीं जाएगी। सो ये करने के बाद एक और इंपॉर्टेंट सेटिंग्स आपको सही तरीके से ऑन करना है। यहां पर आपको ऑडियंस पर क्लिक करके अपनी टारगेट ऑडियंस को सिलेक्ट करना है। यहां पर भी बहुत सारे नए क्रिएटर्स गलती क्या करते हैं, वो इसे यस मेड फॉर किड्स पर सिलेक्ट कर लेते हैं, जिससे कि उनके वीडियोस ज्यादा लोगों तक पहुंच नहीं पाते और सिर्फ बच्चे देख के खुश हो जाते हैं और क्रिएटर्स निराश हो जाते हैं। तो यहां पर आपको इसे no it's not made for kids पर सिलेक्ट कर देना है। इससे आपके शॉर्ट्स की रीच बढ़ेगी और then फिर वो बच्चे, एडल्ट्स, सभी एज ग्रुप के ऑडियंस देख पाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करने के बाद आपको बैक आ जाना है और यहां पर टाइटल में अभी आपको कुछ नहीं करना है। अभी यहां पर आप कुछ भी लिख दो क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करना अभी आगे बाकी है। तो यहां पर आप टाइटल में कुछ भी लिख दो, लेकिन हाँ, टाइटल में हैशटैग शॉर्ट जरूर से लगाना, तभी आपकी वो वीडियो शॉर्ट फीड में जाएगी। और ये एक बहुत ही बड़ा स्टेप है अपने शॉर्ट्स को वायरल करने का। तो यहां पर हैशटैग शॉर्ट्स लगाने के बाद अब आपको नीचे अपलोड शॉर्ट का बटन दिख रहा है, आपको अपलोड शॉर्ट पर क्लिक कर देना है। तो ये फिर जो है अपलोड में लग जाएगी। Then अब आप शॉर्ट्स को वायरल करने का सही तरीका जानो। यहां पर आपको सबसे पहले एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है यूट्यूब स्टूडियो। I hope आपने पहले से ही इस ऐप को डाउनलोड और इंस्टॉल किया हुआ है। तो यहां पर आपको यूट्यूब स्टूडियो ऐप को ओपन करना है। Then नीचे आपको कंटेंट आइकन दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। Then यहां पर शॉर्ट्स टैब पर क्लिक करके आपको अपने उस शॉर्ट्स के डिटेल्स में चले जाना है। Then यहां पर आपको ऊपर में पेंसिल आइकन दिख रहा है, आपको पेंसिल आइकन पर क्लिक कर देना है। Then अब यहां पर आप एक एक चीज को ध्यान से समझो। यहां पर सबसे पहले आपको टाइटल का ऑप्शन मिलता है। टाइटल पर क्लिक करके आप अपने वीडियो का एक इंटरेस्टिंग सा आई कैची और क्लिकबेट टाइटल बोल सकते हैं, वो आप यहां पर लिख दो। लाइक फॉर एग्जांपल मेरा शॉर्ट वीडियो है साठ सेकंड में यूट्यूब थंबनेल कैसे बनाए, तो यहां पर how to make YouTube thumbnail या थंबनेल कैसे बनाए वो नहीं लिखना है, उससे काम नहीं चलेगा। उसके बजाय आप यहां पर कुछ ऐसा आई कैची टाइटल लिख सकते हो, देख रहे हो ना। और आई कैची टाइटल से व्यूअर्स डेफिनेटली रुक जाता है शॉर्ट वीडियो पर। Then most important thing, hashtags. आपको कितने हैशटैग्स लगाने हैं और कौन से हैशटैग लगाने हैं ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। अगर आपका एक बड़ा चैनल है तो आपको हैशटैग्स लगाने की भी जरूरत नहीं है, शॉर्ट वैसे ही वायरल होगा। लेकिन एक नए चैनल को वायरल करने के लिए आपको टाइटल, हैशटैग्स और डिस्क्रिप्शन सही से सेट करना ही होगा। सो यहां पर आपको टाइटल में सिर्फ और सिर्फ एक हैशटैग, हैशटैग शॉर्ट्स जरूर से लगाना है। अब यहां पर भी बहुत सारे नए क्रिएटर्स गलती क्या करते हैं, वो हैशटैग शॉर्ट्स की जगह हैशटैग शॉर्ट लिख देते हैं, जिससे कि उनकी वीडियो शॉर्ट फीड में जाते ही नहीं है। तो यहां पर आपको हैशटैग शॉर्ट के साथ एस यानी हैशटैग शॉर्ट्स जरूर से लगा देना है। और आप देखो यहां पर आठ सौ छत्तीस मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने इसे यूज किया है। यहां पर आपको हैशटैग शॉर्ट्स लगा देने के बाद then most important thing, यहां पर आपको अपने टाइटल को पूरा का पूरा कॉपी कर लेना है और आ जाना है अपने डिस्क्रिप्शन में। अब आप ध्यान से देखो सही तरीका क्या है। आप जैसे पहले टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग्स लगाते थे वैसे नहीं लगाना है, अब पूरा प्रोसेस चेंज हो गया है। मैं आपको इसका सही फॉर्मेट में रीअरेंज करके दिखाऊंगा और एक वायरल ट्रिक भी बताऊंगा और इससे ही आपकी शॉर्ट्स वायरल होगी। तो यहां पर आप ध्यान से देखो, सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में जो आपने अभी टाइटल को कॉपी किया था डिस्क्रिप्शन की फर्स्ट लाइन में उसे यहां पर पेस्ट कर देना है। Then अब आप ट्रिक को देखो, यहां पर आपको ट्रेंडिंग और वायरल टैग्स लगाना होगा। उसके लिए यहां पर आप आ जाओ अपने क्रोम ब्राउजर में और यहां पर सर्च करो एस ई ओ स्टूडियो टूल्स और जो पहली वेबसाइट आ जाए उसे ओपन कर दो। और बस यहां पर आपको अपने वीडियो का टॉपिक यहां पर एंटर कर देना है। लाइक मेरे वीडियो का टॉपिक है यूट्यूब थंबनेल, तो यहां पर उसे एंटर कर देते हैं और फिर जनरेट बटन पर क्लिक कर देते हैं। Then कुछ ही सेकंड में ये वेबसाइट आपको सिर्फ और सिर्फ वायरल टैग्स बता देगा। ये आपको पचास सौ टैग्स नहीं बताएगा कंफ्यूज करने के लिए, सिर्फ वही टैग्स बताएगा जो कि अभी ट्रेंडिंग है और जो लोग ज्यादा सर्च कर रहे हैं। तो यहां पर इनमें से बस सात आठ ट्रेंडिंग और वायरल टैग्स को क्लिक कर देना है और नीचे यहां पर कॉपी टू क्लिपबोर्ड आपको दिख रहा है, उस पर क्लिक करके इसे कॉपी कर लेना है और इसे उठाकर अपने डिस्क्रिप्शन में लाकर यहां पर पेस्ट कर देना है। लेकिन इसे आपको ऐसे ही नहीं पेस्ट कर देना है, वरना आपका वो वीडियो स्पैम हो जाएगा। यहां पर आपको इसके पहले रिलेटेड क्वेरीज या your queries mention कर देना है यूट्यूब के एल्गोरिथम को। ध्यान से देखो, अभी आपको इसको प्रॉपर फॉर्मेट में रीअरेंज करना है, सो आगे के स्टेप्स को भूल के मिस मत करना। यहां पर आपको ट्रेंडिंग टैग्स लगाने के बाद वायरल हैशटैग्स लगाना होगा। तो यहां पर उसके लिए भी आप सेम वेबसाइट पर आ जाओ और स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आओगे तो यहां पर आपको YouTube hashtag generator दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक कर देना है और यहां पर आपको अपनी बस वीडियो का टॉपिक को मेंशन कर देना है। लाइक हमारे वीडियो का टॉपिक है थंबनेल कैसे बनाएं, तो यहां पर यूट्यूब थंबनेल ऐड कर देते हैं और उसके बाद जनरेट पर क्लिक कर देना है। Then ये कुछ ही सेकंड में आपको देखो वायरल और ट्रेंडिंग ही हैशटैग्स आपको यहां पर शो कर देगा। तो यहां पर विदाउट कंफ्यूजन इनमें से भी सात आठ हैशटैग्स को सिलेक्ट कर लेते हैं और नीचे कॉपी टू क्लिपबोर्ड पर क्लिक करके इसको भी कॉपी कर लेना है और इसे डिस्क्रिप्शन में लाके यहां पर पेस्ट कर देना है। अब आप ध्यान से देखो, इसे आपको रीअरेंज करना होगा। सही तरीका क्या है वो देखो, यहां पर डिस्क्रिप्शन का सबसे पहला लाइन टाइटल से मिलता जुलता होना चाहिए, तो यहां पर आपको इसे कुछ चेंज नहीं करना है। उसके बाद यहां पर ट्रेंडिंग टैग्स या कीवर्ड्स को ऐड करना होता है, सो वो हमने अच्छे से सेट कर लिया है। Then most important thing, यहां पर आपको अपने दूसरे सोशल हैंडल्स जैसे इंस्टाग्राम, फेसबुक या ट्विटर, उसके लिंक को यहां पर मेंशन कर देना है। क्यों? क्योंकि यूट्यूब को कुछ भी स्पैम नहीं लगना चाहिए। यहां पर आप इसको ऐड कर दोगे तो इससे आपका डिस्क्रिप्शन प्रोफेशनल लगेगा और then फिर यूट्यूब भी उसको रिकमेंड करेगा, समझ रहे हो ना। उसके बाद यहां पर सबसे नीचे आपको हैशटैग्स लगाना होता है, वो भी इस फॉर्मेट में, तो इसको आप सही से रीअरेंज कर लेना। उसके बाद यहां पर ये इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करने के बाद आपको अपने डिस्क्रिप्शन से वापस आ जाना है और यहां पर टैग्स एंड मोर पर क्लिक कर देना है। Then यहां पर आपको अपने ट्रेंडिंग टैग्स को यहां पर भी लाकर पेस्ट कर देना है, वही टैग्स जो कि हमने रिलेटेड और your queries में लिखा था विदाउट हैशटैग्स वाले, उसको कॉपी कर लेना है और यहां पर टैग्स मिला के सेम टू सेम उसे यहां पर पेस्ट कर देना है। ये इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करने से आपको सर्च रिजल्ट से भी अच्छे व्यूज आएंगे। लाइक फॉर एग्जांपल अगर मैं सर्च करता हूं थंबनेल कैसे बनाए, तो आप देख सकते हो मेरे शॉर्ट वीडियोस यहां पर वायरल शॉर्ट सेक्शन में दिख रहे हैं और कितने व्यूज हैं, मिलियंस में व्यूज है। तो अगर मेरी शॉर्ट वीडियो वायरल हुई है तो इससे आपकी भी शॉर्ट वायरल हो सकती है। अब ये इंपॉर्टेंट सेटिंग करने के बाद फाइनली मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक, आपको अपने शॉर्ट वीडियो की कैटेगरी, मैं फिर से बोल रहा हूं, शॉर्ट वीडियो की कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। अब सब कुछ डिपेंड करता है आपके शॉर्ट्स की सही कैटेगरी के सिलेक्ट करने के ऊपर, क्योंकि इससे ही यूट्यूब का एल्गोरिथम आपके शॉर्ट वीडियो को टारगेट ऑडियंस तक पहुंचाता है और then फिर वो शॉर्ट्स वायरल होती है। लाइक फॉर एग्जांपल मेरा शॉर्ट चैनल है टेक के ऊपर, लेकिन मैं आपको अभी एजुकेट कर रहा हूं, तो मैं अपने उस शॉर्ट वीडियो की कैटेगरी को एजुकेशन पर सेट कर सकता हूं। इसी तरह आपको अपने हर शॉर्ट वीडियो के अकॉर्डिंग ही सही कैटेगरी को सिलेक्ट करना होगा। और अगर आपको सही कैटेगरी नहीं पता है तो आप ये वीडियो को देखो, इसमें मैंने आपके चैनल का कैटेगरी क्या होगा वो बताया है और ये सेटिंग कर देने से आपका चैनल बहुत तेजी से ग्रो होगा। इसे आठ लाख से ज्यादा लोगों ने देखा है, उनकी बहुत हेल्प हुई है, आपकी भी हो जाएगी। सो ये कर देने के बाद आपको अपने इस शॉर्ट को अपने चैनल के राइट टाइम के अकॉर्डिंग ही पब्लिक या शेड्यूल कर देना है। ये था सबसे सही तरीका शॉर्ट वीडियो को अपलोड करने का।